So hello everyone, welcome to our YouTube channel Mystical Techs. तो जैसे कि आप सभी को पता ही है कि सारी ही कंपनीज अपने 3080 सीरीज़ वाले ग्राफिक कार्ड्स के साथ laptops सबसे पहले लॉन्च करने की रेस में है, बट इस रेस में आसूस ने इतनी बार पार्टिसिपेट कर लिया है कि समझ ही नहीं आ रहा है कि आसूस कंपटीशन किसके साथ कर रहा है, बाकी कंपनीज के साथ या फिर खुद के ही साथ। क्योंकि जो टफ है उसका जो CES 2021 वाला लॉन्च है वो ट्वेल्थ ऑफ जनवरी को है, और वहीं पे ROG ग्लोबल का भी जो CES 2021 वाला लॉन्च है वो ट्वेल्थ ऑफ जनवरी को ही है। आई I mean mean, बाकी कंपनीज तो रही दूर की बात, आसूस, ROG और टफ सीरीज में ही काफ़ी अच्छा कंपटीशन हमें देखने के लिए मिल सकता है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो यार, हो सकता है कि लॉन्च के बाद सबसे पहली अनबॉक्सिंग हम ही कर दें। तो अगर सबसे पहले बात की जाए इन laptops की Specifications के बारे में, तो यहाँ पे हमें RTX 3060 to 3080 series तक के ग्राफिक कार्ड्स देखने के लिए मिल सकते हैं, और जो प्रोसेसर होने वाले हैं वो हो सकते हैं आई सेवन इलेवन जनरेशन। और इतना ही नहीं, इस बार हमें ROG series में AMD के प्रोसेसर्स भी देखने के लिए मिलेंगे। काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं और काफ़ी ज़्यादा लीक्स निकल कर आ रही हैं कि इस बार हमें ryzen 9 की 5000 सीरीज़ के प्रोसेसर्स देखने के लिए मिल सकते हैं ROG सीरीज़ में ही। और अगर ऐसा हो गया तो काफ़ी अच्छी बात होने वाली है, क्योंकि ROG ही एक ऐसी सीरीज़ थी जिसमें हमें AMD के प्रोसेसर्स नहीं देखने के लिए मिलते थे, और जिस तरीके से इंटेल के प्रोसेसर्स की सेल है, I don't think so वो इंटेल के साथ कंटिन्यू करना चाहेंगे या फिर AMD के साथ वो लोग अपने laptops नहीं लाना चाहेंगे। तो ये तो बात रही इन laptops के ग्राफिक कार्ड और इनके प्रोसेसर के बारे में, लेकिन यहाँ पे जो RTX 3000 सीरीज़ के जितने भी laptops आने वाले हैं उनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल जो प्ले करेंगे वो करेंगे स्क्रीन डिस्प्ले और थर्मल्स, क्योंकि यहाँ पे जो स्क्रीन डिस्प्ले और थर्मल होने वाले हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं सारे ही laptops के। क्योंकि अगर स्क्रीन डिस्प्ले RTX 3000 सीरीज़ के ग्राफिक कार्ड के अकॉर्डिंग नहीं हुआ तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, और अगर थर्मल्स उतने अच्छे हुए ही नहीं तो फिर क्या फ़ायदा RTX 3000 सीरीज़ का। तो अगर बात की जाए इस लैपटॉप की डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पे हमें एक टू के डिस्प्ले देखने के लिए मिलने वाला है जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात होगी। और इतना ही नहीं, इसके साथ साथ हमें 165 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी देखने के लिए मिलेगा। I know थोड़ा सा अटपटा है but this is the new normal. तो यहाँ पे हमें एक 3000 सीरीज़ के ग्राफिक कार्ड के साथ एक काफ़ी अच्छा डिस्प्ले देखने के लिए मिलने वाला है। और एज पर द लीक्स यहाँ पे एक और मॉडल आएगा जिसमें हमें 240 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने के लिए मिलेगा विद टू के स्क्रीन। तो उस वेरिएंट की जो प्राइसिंग होगी वो कंपैरेटिवली ज़्यादा ही होने वाली है इस वेरिएंट से, बट अगर एक और वेरिएंट आए तो काफ़ी अच्छी बात होगी। तो अगर बात की जाए इन laptops की थर्मल्स के बारे में, तो यहाँ पे जो ROG सीरीज़ के थर्मल्स थे वो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे और इस बार वो और भी ज़्यादा अच्छे होने वाले हैं, क्योंकि जैसे कि हम सबको पता ही है लास्ट ईयर जो टफ सीरीज़ आई थी उसके जो थर्मल्स थे वो काफ़ी ज़्यादा बेकार थे हम कह सकते हैं, और बाकी कंपनीज़ ने अपने थर्मल्स के ऊपर काफ़ी अच्छे से वर्क किया था। सो I hope that ROG भी वो सेम गलती नहीं दोहराएगा और वो अपने थर्मल्स काफ़ी अच्छे से लेकर आएगा, क्योंकि इस बार as we all know GPU और सीपीयू जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई इंटेंसिव होने वाला है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा होने वाला है। तो ये तो बात रही इनके laptops की Specifications के बारे में, लेकिन अगर बात की जाए इस लैपटॉप की Launch Date और pricing के बारे में तो ROG ग्लोबल ने अपना एक लॉन्च इवेंट रखा है ces 2021 में, जिसमें हमें ये laptops देखने के लिए मिल सकते हैं। और बात की जाए इंडिया में कब तक ये लैपटॉप आएंगे, तो I think first quarter of 2021 तक ये laptops इंडिया में भी हमें देखने के लिए मिलेंगे, क्योंकि जनवरी के मंथ में जो laptops हैं वो लॉन्च हो हो जाएंगे ग्लोबली, तो इंडिया में हमें कम से कम 2-3 महीने के अंदर तो देखने के लिए मिल ही जाने चाहिए। इतना भी डिले नहीं करना चाहिए। इंडिया का मार्केट वैसे ही काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल मार्केट है, काफ़ी ज़्यादा डेवलपिंग मार्केट है, तो यहाँ पे वो इंडिया के मार्केट को मिस नहीं करना चाहेंगे। और अगर बात की जाए इस लैपटॉप की pricing के बारे में, तो जो pricing होगी वो ऑब्वियस सी बात है 1 लाख के तो ऊपर ही होने वाली है, बट 1 लाख से कितना ज़्यादा ऊपर होगी वो देखने वाली बात है। तो यहाँ पे जो pricing होगी वो 1.20 लैक्स के अराउंड होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं यहाँ पे, क्योंकि अगर उससे ज़्यादा महंगा हुआ तो इंडिया में वैसे ही लोग 1 लाख के ऊपर लैपटॉप लेना उतना वर्थ नहीं होता, it's not worth it. तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि जो pricing होगी वो 1.20 लैक्स के काफ़ी ज़्यादा आसपास होगी। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope that आप सभी को वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, और अगर यहाँ तक आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत जाना, क्योंकि हम ऐसे ही Asus ROG से रिलेटेड सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और RTX 3080 graphic card से रिलेटेड सारी ही इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले देंगे। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।